Hello friends, welcome to LiFi study YouTube channel. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LiFi STUDY में। तो आज हम बात करेंगे instrument और उनके जो यूज होते हैं कि किस instrument का, किस उपकरण का क्या यूज है, कौन से instrument से क्या चीज़ मापी जाती है, क्या मेजर किया जाता है, इन सभी की यहाँ बात करेंगे। और जो ये टॉपिक है ना गाइस, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इस टॉपिक से हर एग्जाम में, चाहे वो आप SSC का पेपर दो, चाहे वो आप आईबी का पेपर दो और चाहे वो आप RAILWAY का पेपर दो, कोई सा भी पेपर दो, हर एग्जाम में इस टॉपिक से एक से दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो चलो बिना देर के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि कौन-कौन से उपकरण हमने लिए हैं और उनके यूज देखते हैं, क्या-क्या उनके यूज हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। देखिए गाइस, अगर वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले अगर अभी तक आपने LiFi STUDY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ घंटे के चिन्ह को दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहेगी। ठीक है, तो चलो देखते हैं। देखो यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अल्टीमीटर के बारे में बात कर लेते हैं। तो अल्टीमीटर की बात करें तो देखो इसके नाम में ही अल्टीमीटर, तो अल्टीमीटर को कैसे रिलेट करेंगे, एल्टीट्यूड से। एल्टीट्यूड मतलब ऊंचाई, ठीक है। तो अल्टीमीटर से जो ऊंचाई होती है ना, ऊंचाई सूचित करने के लिए ये यंत्र होता है, यानी कि एक तरह से कहा जाए तो ऊंचाई को मापने के लिए ये होता है अल्टीमीटर, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे एमीटर के लिए। एमीटर की बात करेंगे तो ये जो इलेक्ट्रिक करंट होता है ना, उसको मेजर करता है एमीटर। फिर हम बात करेंगे एनेमोमीटर की बात करें, जो कि वायु वेग होता है, इसको मेजर करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ऑडियो फोन की। तो देखो ये एकदम, ये तो वैसे ही याद हो जाएगा। ऑडियो मतलब जैसे सॉन्ग्स वगैरह सुनते हो आप, ऑडियो सॉन्ग्स होते हैं ना, ऑडियो सॉन्ग्स क्या कि सुने, देख नहीं सकते उनको, सुने तो सुने मतलब श्रवण शक्ति जो होती है उसको सुधारने के लिए ये ऑडियो फोन का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब है बाइनोकुलर की हम बात करें तो बाइनोकुलर जो दूर की वस्तुएं होती है ना, उनको देखने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे बैरोमीटर की, और बैरोमीटर किस चीज को मेजर करता है, तो बैरोमीटर है ये जो वायुमंडलीय जो प्रेशर है, वायुमंडलीय दाब है, इसको मेजर करता है। फिर है क्रेस्कोग्राफ की बात करें तो ये पौधों की जो वृद्धि है ना, इसका अभिलेखन करता है। कौन, क्रेस्कोग्राफ। और जो क्रोनोमीटर है ये क्या करता है, क्रोनोमीटर की बात करें तो ये ठीक ठीक समय की जो जानकारी है वो देता है, जहाजों में लगाई जाने वाली जो घड़ी होती है ना उसके द्वारा। तो क्या हो जाएगा कि क्रोनोमीटर क्या करता है, ठीक ठीक समय जानने के लिए जहाजों में एक घड़ी लगाई जाती है, उसे कहते हैं क्रोनोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ बात कर लेते हैं कार्डियोग्राफी के, कार्डियो, कार्डियोग्राफ है, इसकी बात करते हैं। तो देखो कार्डियोग्राफ ये नॉर्मली सबको पता होता है कि जो हार्ट बीट्स होती है, हृदय गति होती है, उसको मेजर करता है ये। फिर कार्डियोग्राम की बात करें, देखो कार्डियोग्राफ और कार्डियोग्राम में थोड़ा थोड़ा ही अंतर है। कार्डियो का मतलब, कार्डियो जहाँ भी वर्ड यूज होता है वो रिलेटेड होता है हृदय से। तो अब कार्डियोग्राफ है, इसे हृदय की गतियां मेजर की जाती है। और कार्डियोग्राम क्या करता है, जो ये कार्डियोग्राफ है ना, इसमें सहयोग मतलब इसमें सहयोग देता है, ये सहयोगी होता है इसके लिए, ठीक है। डायनेमो की बात करें तो जो मैकेनिकल एनर्जी जो होती है उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। फैदोमीटर की बात करें तो जो समुद्र की जो गहराई है उसको मापता है। फिर हम बात करते हैं कैपिलर्स की, जो कि कैंपस है, इसके अकॉर्डिंग डायरेक्शंस बताता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं गैल्वेनोमीटर की, जो कि क्या करता है, एकदम बहुत छोटी विद्युत धारा होती है ना उसको मापता है, उसको मेजर करता है। फिर हम मैनोमीटर की बात कर लेते हैं तो जो गैस होता है इसके घनत्व को ये मेजर करता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं गाइस ओडोमीटर की, और ओडोमीटर क्या करता है, कार द्वारा जो दूरी तय की गई है ना उसको ये बताता है, कौन, ओडोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं फोटोमीटर की, और फोटोमीटर क्या करता है, जो प्रकाश है ना इसकी दीप्ति का, प्रकाश दीप्ति का मेजर करता है, मेजर करता है उसको, प्रकाश दीप्ति को, ठीक है। रेडियोमीटर की बात करते हैं गाइस, तो रेडियोमीटर का देखो नाम से ही पता चला रेडियोमीटर तो यानी कि यहाँ वेव्स की बात होंगी, तो जो वेव्स की यहाँ बात हो जाएंगी तो रेडियोमीटर क्या करता है, जो विकिरण होती है इसके द्वारा विकिरित जो ऊर्जा होती है उसको ये मेजर करता है। और पायरोमीटर क्या करता है, देखो जहाँ पे भी वर्ड यूज हो ना पायरो, पायरो से आप समझ लेना कि उच्च टेम्परेचर मतलब हाई टेम्परेचर की बात हो रही है, ठीक है। पायरो यूज होगा हाई टेम्परेचर के लिए, और पायरो की जगह कायरो होता, कायरो होता निम्न टेम्परेचर के लिए। तो पायरोमीटर जो यूज किया जाता है वो किया जाता है कि बहुत ज़्यादा जो उच्च ताप होता है, टेम्परेचर होता है, उसको मेजर करने के लिए। फिर है सिस्मोमीटर की बात करें तो ये भूकंप भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे टेलीप्रिंटर की बात कर लेते हैं, तो जो टेलीप्रिंटर है ना ये टेलीग्राफ के द्वारा जो भेजी गई जो सूचना है उनको छापने वाला यंत्र है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टैक्सीमीटर की बात करते हैं, तो देखो टैक्सीमीटर है वो टैक्सियों में जो किराया होता है उसको दर्शाने के लिए ये यूज किया जाता है टैक्सीमीटर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे जायरोस्कोप की, तो जायरोस्कोप क्या करता है, कोई भी घूमती हुई वस्तु है ना उसकी उसकी गति का अध्ययन करता है, मतलब कि भाई किस गति से किस स्पीड से वो चीज घूम रही है उसका अध्ययन करता है कौन, जायरोस्कोप। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं गाइस टैकोमीटर की बात कर लेते हैं, तो टैकोमीटर क्या करता है, जो मोटर बोट और जो वायुयान होता है ना उसके वेग को, उसकी स्पीड को दर्शाता है। और टेलीस्कोप की बात करें तो ये सभी को पता है कि दूर की वस्तुओं को देखने के लिए यूज किया जाता है। फिर हम बात करते हैं काइमोग्राफ की बात कर लेते हैं, तो ठीक है देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक सेकेंड, काइमोग्राफ, काइमोग्राफ की बात करें तो रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर और जो धड़कन होती है उसका ही अध्ययन करता है। फिर कैपिलर्स की हम बात कर लेते हैं, और कैपिलर्स है वो छोटी दूरी के लिए, छोटी दूरी मेजर करने के लिए ये कैपिलर्स का यूज किया जाता है। फिर है कैलीमीटर की, कैलोरीमीटर की बात करें तो कैलोरीमीटर है ये यूज किया जाता है ऊष्मा मापन कार्य के लिए। फिर कैंपस की बात करते हैं तो ये बता ही दिया है मैंने ऑलरेडी कि ये डायरेक्शन का ज्ञान देता है, दिशा ज्ञान हेतु, ठीक है। और ये ये एस्केलेटर की बात करते हैं तो ये जो चलती हुई यांत्रिकी सीढ़ियाँ हैं उन उनको कहते हैं ये एक्सीलेटर, ठीक है। तो ये चीज़ भी देख ली हमने। अब हम बात कर लेते हैं गाइस एक्यूमुलेटर की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो एक्यूमुलेटर है ये किस लिए यूज किया जाता है? विद्युत ऊर्जा संग्रह के लिए एक्यूमुलेटर यूज किया जाता है। अब यहाँ हम बात कर लेते हैं ये जो स्टेथोस्कोप है इसके लिए। तो ये देखो इजीली आपने हर डॉक्टर के पास आप ये देखते ही हो कि ये जो स्टेथोस्कोप है ये तो हृदय और जो फेफड़े की जो गति है ना, कि भाई किस स्पीड से आपकी जो धड़कनें तेज हो रही हैं, तो जो हृदय और जो फेफड़े हैं उनकी गति का आ, उनकी गति का उनकी स्पीड का अध्ययन करने के लिए स्टेथोस्कोप है ये यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्पिग्मोमैनोमीटर की। और जो स्पिग्मोमैनोमीटर है ये क्या करता है, धमनियों में जो रक्त दाब होता है, ब्लड प्रेशर होता है, उसकी तीव्रता का ज्ञात करता है ये कौन, स्पिग्मोमैनोमीटर। तो गाइस ये सारी चीजें हमने देख ली हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं थर्मामीटर के बारे में। और थर्मामीटर है ये नॉर्मल पता होता है कि टेम्परेचर को मेजर करने के लिए यूज करते हैं। थर्मोस्टेट की बात करते हैं तो ताप स्थायी बनाए रखने हेतु ये यूज किया जाता है। फिर देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी आसान भी है, कह रहा है हाइड्रोफोन। तो देखो हाइड्रोफोन की हाइड्रो है ना, हाइड्रो जहां भी वर्ड यूज हो हाइड्रो, इट मीन्स ये किससे रिलेट होगा, पानी से रिलेट होगा, ठीक है। तो हाइड्रोफोन है वो यूज किया जाता है पानी के भीतर की जो ध्वनि है उसको अंकित करने के लिए। फिर है स्पेक्ट्रोमीटर, और स्पेक्ट्रोमीटर की बात करें तो प्रकाश का अपवर्तनांक है उसको ज्ञात करने के लिए ही यूज किया जाता है। अब यहाँ हमने हाइड्रोफोन का देख लिया था, इसी प्रकार हम देख लेते हैं हाइड्रोमीटर का। अब यहाँ पे भी हाइड्रो यूज हो गया, इसका मतलब ये पानी से रिलेटेड तो है ही है, ठीक है। तो पानी में जो द्रवों की जो अपेक्षित आर्द्रता है उसको ज्ञात करने के लिए यूज किया जाता है। अब यहाँ बात करें हाइग्रो, हाइग्रो अलग है, हाइड देखो यहाँ हाइग्रो है ना कि हाइड्रो। तो हाइग्रोमीटर है वो वायु की अपेक्षित आर्द्रता है इसको मेजर करने के लिए, इसको ज्ञात करने के लिए यूज किया जाता है। और वोल्ट मीटर की बात करें तो जो विभवांतर होता है यानी कि वोल्टेज होता है उसको मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट हम बात, बात करेंगे इस लैक्टोमीटर की। और देखो लैक्टो के मैं बताती हूँ, जहाँ जहाँ वर्ड यूज हो ना लैक्टो, क्या यूज हो, लैक्टो वर्ड हो जहाँ जहाँ, तो वो रिलेट करेगा मिल्क से, दूध से, ठीक है। तो जहाँ जहाँ वर्ड आ गया लैक्टो वो रिलेट होगा दूध से, तो लैक्टो नाम आ रहा है लैक्टोमीटर, तो ये मिल्क होता है, दूध होता है, उसकी शुद्धता मेजर करता है। रेन गेज का इजीली पता है, रेन मतलब बारिश, तो बारिश जो वर्षा की जो मात्रा है उसको मेजर करने के लिए। और रेडिएटर की हम बात करें तो रेडिएटर क्या करता है, वाहनों के जो इंजन है इनको ठंडा रखने का काम करता है, आ, कौन, रेडिएटर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं रेफ्रिजरेटर के बारे में बात कर लेते हैं। जो खाद्य पदार्थ होते हैं ना उनको ठंडा रखने का ये काम करता है।
ये नॉर्मली पता होता है हर किसी को। फिर माइक्रोमीटर की बात करें तो जो अति लघु दूरी होती है उसको मेजर करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और बैरोमीटर का ये इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये पूछा जाता है कि बैरोमीटर का जो यूज है वो किस लिए किया जाता है, तो वायुदाब है उसको मेजर करने के लिए बैरोमीटर का यूज किया जाता है। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि इस वीडियो को शेयर कर दीजिए आपके फ्रेंड्स के पास, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करें, जितने भी STUDY ग्रुप है आपके पास व्हाट्सअप ग्रुप पे, उन सभी में इसको शेयर कर दीजिए। और साथ ही अभी तक आपने अगर LiFi STUDY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो LiFi STUDY यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटे के चिन्ह को दबा लीजिए, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। Thank you for watching this video.